माई बिग गएड चैनल को सुस्क्काइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिये गए इस लाल बटन को ज़रूर दबाईए और वीडियो के नोटिक्शन पाने के लिए इस बैल आइकन को प्रेस करना बिलकुल मत भूलिए नमस्कार दोस्तो माई बिग गएड इसमार्ट चैनल को चलाते हुए दिखा होगा और प्रभावित भी होगे तो आज के इस वीडियो में आपको ऐसे शॉटकर्स बताएंगे जिससे आप भी एकसल के एकसपर्ट बन सकते हैं आप भी एकसल को एकसपर्ट की तरह चला सकते है तो सबसे पहला तरीका हम आपको बताते हैं एकसल में सम करने का तेजी से आप कैसे सम कर सकते हैं आप किसी भी टेबिल के नीचे चले जाएए जिसका भी आपको सम निकालना हो और कंट्रॉल के साथ में आप प्लस बटन को एंटर कीजिए आप देखेंगे आपकी टेबिल स सम हो जाएगा तो यह बहुत तेज तरीका है Excel में सम करने का और अब हम जानते हैं दूसरी ट्रिक Excel के किसी सेल में अगर आपको Current Time लिखना है तो वो आप कैसे लिखेंगे आप अपने कीबोर्ड से सिंपल दबाएंगे Shift और Ctrl का बटन और साथ में सेमी कॉलन का बटन आप दबाएंगे तो आपके सिस्टम का जो Current Time होगा वो आपके Excel के सेल में आ जाएगा इसी तरह से Current Date लिखने के लिए आपको Ctrl के साथ में सेमी कॉलन को प्रेस करना है और आपकी जो Current Date होगी वो वहाँ पर Display होने लग जाएगी या आ जाएगी तो यह जो Date है यह Date Format आपको अपने Excel में Set करनी होगे हमने इसके बारे में एक वीडियो पहले से बनाया हुआ है तो आप वहाँ से जाके इसे देख सकते हैं इसी तरीके से आपको यहाँ पर कोई Column Hide करना है Column Hide करने का Simple तरीक यह होता है कि आप किसी भी Column को Hide करने के लिए Right click करेंगे Column पर और यहाँ पर Hide का Option दिया गया होता है इसी तरीके से रॉर को Hide करने के लिए भी यहाँ पर आप Rocko Select करेंगे और उसे Hide करेंगे लेकिन इसका एक Shortcut है आप control के साथ में 0 बटन को प्रेस कीजिए और आप देखेंगे कि वो जो column है वो hide हो जाएगा इसी तरीके से आप control के साथ में अगर 9 बटन को प्रेस करेंगे तो आपकी raw hide हो जाएगी देखें यहां पर हमने column और raw दोनों hide कर दी है इनको हम unhide कर लेते हैं इसी तरीके से शीट को change करना है आपके पास 3-4 sheet है और आप उन्हें change करना चाहते हैं तो आप shift control के बटन के साथ में अगर आप पहली sheet पर है तो आप दपाएगे shift control के साथ में button 3 तो आप आगे sheet पर बढ़ते जाएगे अब बात करते हैं, हम इस table को select करने के, table select करने के लिए आप mouse का استعم करते हैं, इस तरीके से लेकिन table select करने के लिए आप shift और control के साथ मैं arrow key का भी हम इंठाल करने के लिए. ।बब dice है और बातों में simple आपकी 구डो केद तरहिए. तो देखिए आपकी只 table है, वो कितने आसानी से कितने आराम से एक साथ में select हो जाती है अब इसी तरीके से अगर आप table में नीचे काम कर रहे हैं नीचे की किसी cell में है और आपको एकदम से उपर वाले cell में जाना है तो shift और control के साथ में आप 8 नमर को press करेंगे और यह जो 8 नमर है यह आपके numerical keyboard का होना चाहिए इसी तरीके से अगर आपको नीचे आना है तो आप नीचे की तरफ दो नमर को press करेंगे लेफ्ट में जाना है तो आप 4 नमर को press करेंगे और राइट में जाना है तो आप 6 नमर को press करेंगे तो इस तरीके से आप अपने टेबल में चारों तरफ कहीं भी left और right जा सकते हैं अब मानिए जो आपने जितना area जितने भी area में आपने type किया हुआ है matter यानि आपका मानिए हावर हमने ये date भी type किया है time type किया है और ये जो सारा हमारा text वाला area है हमें इसको एक साथ में select करना है तो आप क्या करेंगे अपने keyboard से shift और control के साथ में 8 बटन को प्रेस करेंगे और ये जो 8 number बटन होगा ये आपके alphabetical keyboard के उपर वाला 8 बटन होने चाहिए तो आप देखिए कि आपका जो selection area है जो आपने जितना भी type किया हुआ है वो सारा एक साथ में select हो जाएगा Excel में एक चीज़ बहुत लोगों को नहीं पता होती है कि जब आप किसी number वाली stable को select करते हैं तो साथ में Excel आपको instant information देती चलती है और वो information क्या क्या मिलती है हम आपको दिखा देते हैं तो जैसे हम इस table को select करेंगे तो आप देखेंगे नीचे साथ में आपको status bar में जो Excel का status bar है वहाँ पर आपको सभी cells का sum वो दिखाएगा उनका average यहां पर दिखाएगा और count भी वो यहां पर आपको दिखाएगा अगर आप चाहते हैं Excel आपको और भी जाज़ information सो करें तो बस आपको right click करना है और आप यहां पर देखेंगे numerical count दिया गया है maximum और minimum भी दिया गया है तो आप इनको एक tick लगा दीजे तो आप देखेंगे यह सारी चीजें भी आपको यहां पर दिखाई देने लगेंगे अब numerical count और count में क्या अंतर है अगर यहां पर number के लाबा text भी लिखा होता तो वो इसे numerical count में ले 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 था आप देखेंगे कि जब हम इसे select कर रहे हैं तो numerical count 7 है और total count 8 है इस तरीके से आप number और text के बीच में भी अंतर यहां पर कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही आशा है आपको आज का यह वीडियो पसंद आयो अगर यह वीडियो आपको पसंद आयो तो हमारे चनल को ज़रूर सस्क्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए और धेर सारी जैनकरी प्राप्त करने के लिए हमारी वेबसाइट mybigguide.com पर जरूर लॉग इन कीजिए बहुत बहुत धन्यवाद